In which type of chromosome one arm is very long and one arm is very short. एक बहुत शॉर्ट आर्म है और एक बहुत लॉन्ग आर्म है, बताओ क्या होगा? ज्यादा बड़ी आर्म और ज्यादा छोटी आर्म, कौन से क्रोमोसोम की बात कर रहे हैं? That is the acrocentric chromosome, क्योंकि मेटा में दोनों आर्म बराबर हैं, सब मेटा में एक छोटी और एक बड़ी आर्म है, और एक्रो में एक आर्म बहुत बड़ी है और एक बहुत छोटी है। एक chromosome with centromere in the middle, middle centromere के बारे में पूछा है कि किस क्रोमोसोम में मिडिल में सेंट्रोमियर पाया जाता है, middle centromere. Okay, question number three, chromosome consist of, chromosome किससे बने होते हैं बताइए? क्रोमोसोम किससे बने होते हैं? क्रोमोसोम में डीएनए होता है, प्रोटीन होती है, आरएनए होता है, लेकिन सबसे बेस्ट ऑप्शन तो ये लिखा है डीएनए भी है, आरएनए भी है, प्रोटीन भी है, और प्रोटीन में भी हिस्टोन और नॉन हिस्टोन दोनों हैं, तो सबसे बढ़िया आंसर क्या हो जाएगा? डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। The name chromatin was coined by, chromatin term किसके द्वारा दिया गया? The term chromatin was coined by, chromatin term दिया गया था किसके द्वारा? फ्लेमिंग के द्वारा, तो बी ऑप्शन यहां पर हो जाएगा। क्रोमेटिन और क्रोमोसोम कंसिस्ट ऑफ, क्रोमेटिन या क्रोमोसोम किससे बने होते हैं? तो क्रोमेटिन या क्रोमोसोम में क्या क्या होता है बेटा? RNA and non histone, DNA and histone, ये भी सही, ये भी सही है। यहां लिखा बोथ बी एंड सी, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। Question number six, which of the following is are the nucleoprotein structure. Nucleoprotein structure का मतलब कोई ऐसी चीज आपको बतानी है जिसमें न्यूक्लिक एसिड हो और साथ में प्रोटीन हो, न्यूक्लिक एसिड के साथ में प्रोटीन हो। तो देखो क्रोमेटिन में न्यूक्लिक एसिड के साथ प्रोटीन है, राइबोसोम में बेटा आरएनए के साथ प्रोटीन है, और आरएनए क्या है? Nucleic acid, RNA plus protein. और अगर वायरस की बात करें तो वायरस भी तो न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से बने होते हैं, जैसे एचआईवी, उसमें आरएनए के साथ प्रोटीन है, टीएमवी आरएनए के साथ प्रोटीन, तो इसका मतलब डी आंसर हो जाएगा बेटा, यहाँ पर ऑल आंसर होगा। बहुत बढ़िया सवाल है ये। Perinuclear space is around, perinuclear space कितना होता है? पेरी न्यूक्लियर स्पेस, इस चैप्टर में दो डेटा आपको दिए गए जो नैनोमीटर में है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा ये स्पेस 10 से 50 नैनोमीटर, माइक्रो में गलती मत करिएगा, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा।
Membrane bound minute vesicle that contain various enzyme are present in both plant and animal cell are called. क्या कहते हैं इन्हें? These are named as microbodies. इन्हें माइक्रोबॉडीज कहते हैं। In 1831 Robert Brown discovered. 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने क्या डिस्कवर किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने डिस्कवर किया था न्यूक्लियस। सी ऑप्शन हो जाएगा। R R N A is synthesized in ribosomal RNA की सिंथेसिस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खूब पूछा था neet में। न्यूक्लियोलस, आर आरएनए की सिंथेसिस होती है न्यूक्लियोलस के अंदर।